नमस्कार नाकपूर हल्चल में आपका स्वागत है तो आई ये नजर डालते हैं नाकपूर की विविध हल्चल पर महिला दिवस के अउसर पर HCG NCRI Care Center नाकपूर ने अपना महिला विशेश क्लिनिक दिव्या लॉंच किया है जो सभी आई वर्ग की महिलाओं को स्क्रीनिंग परामर्श सहायता प्रदान करता है HCG ने अपने पैकेज की भी गोशना की जिसके तहट सभी महिलाए चेक अप करा सकती है पैकेज में शामिल है पैप स्मियर, मैमोग्राम, UHG, महिला सलाकार, आहर विशेशग्य, फीजियो तेरफिस्ट, साइको एंकोलोजिस्ट और सर्वाइकल कैंसर टीका करन परामर्श यह पैकेज 8 मार्च 2022 से 8 अपरेल 2022 तक या उसके बाद हर मैने की आठ तारिक को फरवरी 2023 तक मानने है अद्धैनों के अनुचार हर साल भारत में लगबग स्टन कैंसर के 1,47,000 मामले और गरभाशय गृवा के कैंसर के 1,20,000 मामले सामने आते है महिलाओं में स्टन और गरभाशय गृवा के कैंसर का संचै जोखिम क्रमश 2,7 प्रतिशत और 1,6 प्रतिशत है यह ध्यान दिया चैना चाहिए कि स्टन कैंसर भारत में सबसे आम कैंसर है और दुनिया के किसी भी देश की तुलना में भारत में स्टन कैंसर से अधिक लोगों की जान जाती है इन सभी चवकाने वाले आकड़ों को ध्यान में रखते हुए एच्सीजी ने इस क्लिनिक को अपनी सेवाओं में जूड़ा है जो महिलाओं के लिए मददगार हुगा सामजीक, धार्मीक, शैक्षणीक एवं मानव सेवा के लिए सदा समर्पित, सर्व मानव सेवा संगने संस्था पकत दक्ष सुभाश कोटे चाकी प्रमुक उपस्थिती में पूर्वनाकपुर के विधायक एवं विकासपुरुष कुरुषना खुपडे का उनके जन्मदीन के अउसर पर सातकार किया इस अउसर पर मुख्य रूप से कार्याध्यक्ष केतन से ठिया प्रितम बोकडे, अक्षय बेलसरे, विजय खंडे, अनिल गायकवाड, प्रशान बोरकर, पंकजमून, मनिश नंदनवार, नितिन बिजवे, नाबा मनना, आधि माननेवर उपस्थित थे हाल ही में महारश्ट्र राज्य विद्धूत मंडल अधिकारी संग का 44 वा वार्शिक सम्मेलन पूने में आयोजित किया गया इस सम्मेलन में एसोसियेशन की नई कार्यकारिनी का चुनाव किया गया प्रविन बागुल को एसोसियेशन के अध्यक्ष और संजे खाडे को महासजिव के पतपर चुना गया अन्य पदाधिकारियों में केंद्रिय सचिव प्रविन काटोले कार्यकारी अध्यक्ष किशोर भागुल महावितरन मंगेश शिंदे महापारेशन नंदकिशोर पांडे महानिर्मिती उप महासजिव प्रणेश शिरत महावितरन समिता बड़े सांगीक कार्यले का समाविश नवन निर्वाचित महासाचिव संझे खाडे ने कहा कि असोसियेशन महावितरण, महापारेशन और महानीरमिति और सुत्रधारी कम्पणी के तहत वित्ता और लेखा, मानो संसाधन, सूछना और प्रध्योगी की आदियोगीक संबंध, जनसंपर्क, कानून, सुरक्षा और प्रवर्तन के अधिकारियों का प्रतिनी धित्व करता है। प्रतिने का उनका इरादा है। काम होने के बाद सभी गाडिया पहले की तरह ही चलेगी। रेलवे प्रशासन ने विकास कारियों में आम जन्ता से सहयोग की अभेक्षा के साथ यात्रा बाधित होने के लिए खेच जताया है। दुर्ग से चलने वाली 08741 दुर्ग गोंदिया मेमू स्पेशल ट्रेन रद रहेगी। गोंदिया से चलने वाली 08742 गोंदिया दुर्ग मेमू ट्रेन रद रहेगी। नव से बारा मार्च तक तुमसर रोड से चलने वाली 07811 तुमसर रोड तिरोडी डेमू ट्रेन रद रहेगी। तुमसर रोड डेमू स्पेशल ट्रेन रद रहेगी। अल इंडिया मजली से इत्यादूल मुसलेविन पार्टी के 64-वे स्थापना दिवस पर कारेकरता सम्मेलन का आयोजन नागपुर के प्रभारी निसार सिद्धिकी के अध्यक्षता में चोपडे लौन जाफर नगर में किया गया। इस अउसर पर कॉंग्रेस सहीत अन्य पार्टी के कारेकरताओं ने AI MIM में प्रविष किया। उत्तर नागपुर के कॉंग्रेस इनेता सलीम खान ने 100 से जाधा कारेकरताओं के साथ AI MIM पार्टी का दामन धामा। कारेकरम में मुख्य रूप से राज्य प्रवक्ता प्रोफेसर जाविद पाशा ने अपने विचार व्यक्त करते हुए AI MIM की विस्तरूद भूमी का रखी। शहर अद्धक्ष जाविद अक्तर ने भी अपने विचार रखे। महिला विंग महासाचियू किर्ती डोंग्रे ने कहा कि AI MIM सविदान पर चलने वाली सेकुलर पार्टी है जिसमें सभी धर्म की लोग पार्टी से जूड रहे है। इस दवरान अनिक पत्रकारू एवं साहित्यकारू का मानचिन्न और शावलदेकर सतकार किया गया। मंच संचलन शाहिद रंगुन वाला ने किया मंच प शारिक जमाल, मुहमद रिज्वान, कलीम अंसारी, मुहमद मुस्तफा, रिज्वान अंसारी, अलफाज वसीम पतेल आधी पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागर्ण उपस्ठित थे। समिती की अध्यक्षा दिव्याधुरुडे आधी मानने वर उपस्ठित थे। अन्यक्षेत्रों में प्रदर्शन करके मराठी भाषा को सवरक्षित करने वाले गण्मानने वेक्तियों को सम्मानित किया। विवेका अस्पताल के निदेशक नागपूर के एक प्रसिद्ध रिदैरोग विशेशक्ग्य डॉक्टर प्रशान जकताप साथी ततकालीन चिकित सा अधिक्षक डॉक्टर अविनाज गावंडे को सम्मानित किया गया। लेखक, निर्देशक एवं पत्रकारीता के क्षेतर में उत्कुरुष्ट कार्य करने वाले पराग घोंगे एवं वयवरद्धर अंगकर्मी, रमेश लखमापूरे तथा सुर्भी शिरपूरकर को भी सम्मानित किया। मनसे ने सभी गणमानने वित्तियों को शौल, नारियल और प्रमान पत्र भेट कर सम्मानित किया और उनके उजवल भविश्य की कामना की। इसी प्रकार वार्ड बैलिस के सोनेगाव क्षेतर में मनसे शाखा ने नागरीकों के लिए सरकारी योजनाओ की जानकरी देने जैलिस स्थान उपर रकतदान शिविर का आयोजन किया गया और स्वास्ट शिवीर और सांस्कृति करेक्रमों का भी आयोजन किया गया। इन शिवीरों में 1200 से अधिक युवाव ने रक्तदान कर समाज सेवा का दाइत्व निभाया इस रक्तदान शिवीर का आयोजन लाइफ लाइन ब्लड बैंक, हेडगेवार ब्लड बैंक, जीवन जूती ब्लड बैंक, डागा अस्पताल के मध्धम से किया गया शिवीर का आयोजन भाचपा पारशदू, वार्ड अध्यक्षो और विभिन्न सामाजिक संगटनों के माध्यम से किया गया स्वास्त शिवीरों का सेकड़ो नागरी को ने लाव उठाया, कुछ जगों पर एक शाम कृष्णभाव के नाम जेसे सांस्कृती कारेक्रमों को हर्शुलास से आयोजन किया गया मंडल अध्यक्ष संजय उचट ने बताया कि नागपुर में हर साली स्थरा का आयोजन होता है इन शिवीरों का आयोजन उस माध्यम से अधिक मात्रा में रखता एकतरित करने और जरूरत मन मरिजों को समय पर रखता उपलप्त कराने और उनकी जान बचाने में मदद करने के उद्देश्य से किया जाता है कारेकरताओं में इतना उच्छा था कि सेकड़ों कारेकरता रात को सतरंजी पुराक्षेतर में एक जूट हो गए थे धोलनागाडों की आवाज से पूरा इलाका गोंज उठा था पूरे सतरंजी पुराक्षेतर में मानो उच्छाओं का माहुल बना हुआ था पूर्वनागपूर के विकास पूरुष विधायक कृष्णा खुपडे के जन्मदीन के उपलक्ष में नगर सिवक नरिंद्र बाल्याबूरकर के द्वारा आयो जीत लड्डू तुला का कारेक्रम सतनामी नगर चोक लकडगंज में हर्शुल्ला से संपन्न हुआ इस अवसर पर वसंताजी एंडे विनोत पतेल शिवबाभू पतेल जगदिश पतेल नारायन हरियानी नरसी पतेल मनुच ठककर अनिल धावडे सतीज भरवटे मोहन रेवतकर पुर्षत्तम बिजवार सुरेंद्र समुंद्रे विज्यु एडंडे राजु आचार्य दत्तु बारसकर राजु रायसने सुरेशाडगे राजु बोंद्रे विशाल कुल्लापुरे ललीतामगे सुमीत पडोले संजय गोयल हितेज जोशी म बारत पटेल, निरंजन दहीवाले, महेश यंडे, राजेश थापा, मनीश यंडे, सोहम रूडानी, राकेश बारई, एवं परिसर के गणमान्य नागरिगण प्रमुकता से उपस्थित थे मा महिमा बहुत देशी ये शिक्षन व सामाजिक संस्था के सचिव, रवी पवनी करके नेतरूत्व में, महिलादीन के उपलक्ष में प्रभाग बारा, तांडा पेट में नेतरजाच, दंतजाच, स्वास्थेजाच वर अक्तदान शिविर का आयोजन किया गया कारेक्रम में प्रमुक्ता से व्रुंदा विकास ठाकरे, समाज सेवी का OBC मैला महासंग अद्ध्यक्ष, नैशली, नागपुर शहर मैला कॉंग्रेस अद्ध्यक्ष, रमेश पूने कर नगर सेवग, जुल्पिकार अहमत भुट्टो नगर सेवग, रमन पैगवार, भासकर पराते, भाजपा कामगार अगाडी अद्ध्यक्ष, मोतीराम मोहाडीकर, रवी पराते, राजिस धापुड कर, संस्था अद्ध्यक्ष, विशाल लारूकर, मारूती निनावे, आधी उपस्थित्ते, शिवीर को सफल बनाने में प्रकाश लाई से, मनोच पौनीकर, विज पौनीकर, क्रिया पौनीकर, संगीता मोंदेकर, किरन निखारे, रदिक्षा उम्रेटकर, दुरगा धापुड कर, आधी ने प्रयास किये इस आउसर पर, सुबध मोहित पाटिल, पुर्व केंद्रिय मंत्री, पुर्व विधायक प्रकाश गजबिये, और पुर्व पार्षत, वेद प्रकाश आर्यक्यू पस्तिती रहे। विपरित सामाजिक तथा आर्तिक स्थिती पैदा हो गई है, जिसके कारण कई लोगों को आसन तरीके से पैसे कमाने के लिए अपरात की और धकेल दिया गया है, जो दुरुभाग्ये पुरुणा है। गुरुह मंत्रीवल से पाटिल ने कहा कि राज्यसरकार विदर्व के विकास के लिए कटिवद्ध है। नागपूर महानगर में युवा महिलाय तिरा मार्च को भेदभाव छोड़ो, समानता के लिए दोड़ो और सुरक्षा के लिए दोड़ो, संदेश के साथ जागरुकता फहलाएगी। सविधान चौक से कस्तुरजन पार्क तक महिलाओं की पांच किलोमीटर की मैरेथोन दोड़ में शहर के 50,000 से अधिक युवतिया और महिलाय साथ में होंगी। ये दोड़ आठ मार्च को महिला दिवस के अउसर पर प्रशासन की पहल से आयोजित की जा रही है। जिला प्रशासन ने इस कार्यक्रम की विस्तुरूत योजना बनाई है। डॉक्टर नितिन राउत ने शुपकामनाय दी और इस उपक्रम की समिक्षा की। अपर पुलिस एक्ट अस्वती दोर्जे, कलेक्टर आरविमला, महिला अधिकारी हैं जो पुलिस विभाक एवं जिला प्रशासर में महत्वपुर्ण पदो पर कायरत है। ये नापपुर के लिए बहुत गर्व की बात है। लहुत रहे हैं। इने दिव्यांग सवारी, महर्शिद अयाना नगर निवासी, दिनेश आनन्दराउ ठावरे ने उन्हें बैक के बारे में बताया। शुशिल और दिनेश ने मिलकर बैक खोल कर देखा, तो उन्हें एक लाग देढ़ हजार रुपे नकत और कुछ जरूरी कागजाद दिखाई दिये। तो इसकी मदद से बैक हसन को लोटा दिया गया। शहर में तकरीबन 300 खेल मैदान और बगीचे हैं, माता-पिता बच्चों के हाथ में मोबाइल फोन न दे। केंद्रिय मंत्री नितिन गड़करी ने कहां कि मैं चाहता हूँ कि वरिष्ण नागरी को सहित एक लाग बच्चे हर सुभ मैदान फर जाए, खेले और व्यायाम करें। वे यहां आर्टियो चौक और विश्व विद्याले परिसर के बीच फ्लाई ओवर के शिलान्या समारों के अउसर पर भाशन दे रहे थे। चार लेन और उपर चार लेन होगी, हम अमरावती रोड से तेलंग खेडी तक सड़क को भी चौड़ा कर रहे हैं। मेरी टीम ने जो उत्तम कार्य किया है और आज 26 किलो मिटर रूट पे मेट्रों की यात्रा सेवा शुरू हो गई है। उसी का पुरसकार मुझे आज नागपूर महानगर पालिका के इस समान समारों में मिला है। मैं मनपा के अधिकारी, पधातिकारी तथा प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से मुझे सईयो करने वाले व्यक्तियों का तहे दिल से आभारी हूँ। इस आशे के विचार मनपा मुझेले में आयोजित कर्तुत्ववान लोगों के सतकार समारों में महा मेटरों के प्रबंद निदेशक डॉक्टर ब्रिजेज दिक्षित ने व्यक्त किये। 12 किलोमेटर सेक्षन का कार्यतिन सप्था में पूर्ण कर लिया जाएगा। अधिकारी तथा आम्भुरा देवस्थान के सभी विश्वस्त गण उपस्तित थे। अजे शेश्राव बुधे लोक निर्मन समिती सभापती सुचिता चामाटे, स्वच्छता और स्वास्त समिती सभापती विशाल चामाटे को जलापूर्ती एवं ड्रेनेट समिती का अध्धिक्ष चुना गया है। बेबी गजवे को महीला एवं बालकल लैंड समिती की सभापती जबकी उपाध्ध्यक्ष पत पर माया धवले वप्राजक्ता गजवे को सर्वसमती से शिक्षा, खेल और सांस्रोतिक मामलों की सभापती चुना गया है। आदि उपस्तित थे। और अशोक तेलंगे का समावेश है। इन किसानों ने अपने उपर बकाया 2,95,480 रुपे के बिजली बिलो का भुकतान किया है। नाकपूर रेंच के क्षेत्रिय निदेशक, सुहास रंगारी और नाकपूर रेंच के मुख्य अभियंता दिलिप दोड के ने किसानों को सम्मानित किया। इस अउसर पर नारायन आमजरे, अधिक्षक अभियंता, नाकपूर ग्रामिट मंडल कारियाले और दिलिप घाटोल, कार्यकारी अभियंता, उम्रेट मंडल उपस्तित थे। देश के प्रथम शिक्षा मंतरी मौलाना अभूल कलाम आजाद को श्रधान जली अर्पित की। इस तरह 15 प्लस आयूबर्क के नागरिकों के लिए को वैक्सिंग टीके का स्टॉक परियाप्त मातरा में उपलब्ध हो चुका है। टीका करन के लिए ओनलाइन और ओफलाइन दोनों तरीकों से पंजी करन किया जा सकता है। ये जानकारी मरपा के स्वास्ता विभाग की और से दी गई है। इसी तरह ग्लोबल मॉल बरडी में ड्रैवेन वैक्सिनेशन केंद्रों पर भी सभी नागरिकों के लिए टीका करन शाम के चार बजे तक किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्ता अधिकारी डॉक्टर बहिरवार ने दी है। तो नागपुर हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी। तब तक देखते रहिए वीके वीडियोस नमस्कार।